नमस्कार दोस्तों, KanchankIRasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं अपने रसोई में बनाने जा रही हूँ गोभी और आलू की सब्जी, वो भी बहुत टेस्टी सब्जी। तो चलिए हम बनाने चलते हैं। सबसे पहले हम गोभी को अच्छी तरह से धो करके कट कर लेंगे। ये देसी गोभी है, इसी तरह हम दो गोभी ले लेंगे और इसे कट कर लेंगे। आलू उबलने के लिए इधर मैं गैस पर बैठा दी हूँ। एक सीटी मारेगा तो गैस मैं बंद कर दूँगी। गोभी को मैं अच्छी तरह से धो कर और कट कर ली हूँ और आप सभी भी इस तरह से कट कर लीजिएगा। देखिए मैं डंठल में भी कट कर ली हूँ ताकि डंठल अच्छी तरह पक जाए। और इधर मैं दो बड़े प्याज कट कर ली हूँ, तीन हरे मिर्च, पाँच छः लहसुन के कलियाँ, दो बड़े टमाटर, धनिया पत्ता और मटर। अब मैं इधर कढ़ाई बैठा दी हूँ गरम होने के लिए। देखिए कढ़ाई गरम हो गया है, मैं इसमें डालूँगी सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है, इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा लाल हो गया, इसमें डालेंगे अब गोभी। सभी गोभी को अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे, इसे लाल भूनेंगे। गोभी भुना गया है, आप सभी देख सकते हैं लाल हो गया है गोभी। अब मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए मैं दूसरे बर्तन में निकाल ली हूँ। अब मैं इसमें मटर को भी भून लूँगी। मटर देखिए भुना गया है, अब मैं इसे निकाल लेती हूँ उसी बर्तन में। अब मैं आलू को भी भूनूंगी। आलू को अच्छी तरह से हम छील कर कट कर ली हूँ। देखिए इस तरह से आप बड़ा साइज का आलू रहेगा तो चार भाग में कट कर लीजिएगा, छोटा आलू रहेगा तो दो भाग में कट कर लीजिएगा। कढ़ाई में तेल डालकर हम चारों तरफ से इस तरह से चलाएंगे ताकि आलू इसमें चिपकेगा नहीं भूनने पर। नया आलू रहता है तो चिपक जाता है कढ़ाई में। कढ़ाई पूरा गर्म हो जाए तभी इसमें आलू डालें, नहीं तो ऐसे डालिएगा तो नया आलू चिपक जाता है। देखिए मेरा कढ़ाई गरम था, आलू थोड़ा सा भी नहीं चिपका है। जो गोभी फ्राई किए थे उसी तेल में मैं मटर को भी भुनी थी और ये आलू भी भुना गया। मैं तेल को निकाल ली थी। आप सभी देख सकते हैं आलू लाल भुना गया है। देखिए अब मैं इसे भी निकाल लेती हूँ उसी बर्तन में। सभी चीज़ भुना गया है। अब मैं मसाला भूनने के लिए तेल डाल दी हूँ, साथ में दो तेज पत्ता, आधा चम्मच जीरा।
आधा चम्मच पचफोरन, इसमें मेथी, मंगरेल, सौंफ सभी चीज़ इसमें रहता है, सरसों भी रहता है। दो लाल मिर्च इसे तोड़कर मैं डाल दी हूँ। दो हरे मिर्च कटे हुए ये भी मैं डाल दी। पाँच छः कटे हुए लहसुन। सभी तड़के को अच्छी तरह से लाल होने देंगे। तड़का लाल हो गया है, इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और इसे भी लाल होने तक भूनेंगे। इधर प्याज भुना रहा है तब तक हम उधर मसाला निकाल लेती हूँ जार में पीसने के लिए। देखिए मसाले में है दो लाल मिर्च, लहसुन की कलियाँ, जीरा, मरीच, धनिया और गरम मसाला में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री और दालचीनी और दो लौंग, और साथ में आधा इंच अदरक है और एक चम्मच हल्दी पाउडर। सभी मसाले को जार में डालकर पीस लेती हूँ। देखिए मसाला मेरा पिसा गया है और इधर देखिए प्याज भुना गया है। इसी तरह आप लाल भुनिएगा प्याज को। अब मैं डाल दूँगी पीसी हुई मसाला। मसाले को अच्छी तरह से हम चलाते हुए भूनेंगे। सब्जी को टेस्ट लाने के लिए मेन मसाला ही भुनना होता है। मसाला अच्छा तरह से नहीं भुनाएगा तो सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और इसमें डालेंगे कश्मीरी मिर्च कलर के लिए। ये तीता नहीं होता है, ये सब्जी में कलर लाता है। मसाला इधर भुना रहा है तब तक उधर मैं टमाटर जो कट की थी उसका प्यूरी बना लेती हूँ। टमाटर को जार में डालकर देखिए मैं प्यूरी बना ली हूँ। इधर मसाला भी देखिए भुना गया है। अब मैं डाल दूँगी इसमें टमाटर के प्यूरी और इसे भी मैं दो मिनट के लिए भून लूँगी टमाटर के प्यूरी को। अब मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। नमक डालकर मसाला को मैं ढक कर पकाऊँगी और आंच को मीडियम रखूँगी, नहीं तो मसाला जल जाएगा। देखिए मसाला से तेल अलग होने लगा है। मसाला मेरा भुना चला है। मसाला भुना गया है। अब मैं डालूँगी इसमें गरम मसाला आधा चम्मच और साथ में आधा चम्मच मीट मसाला।
और इस सभी मसाले को मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। अब मैं इसे ढक कर भूनूँगी दो मिनट के लिए। मसाला मेरा भुना गया है, देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है। अब मैं सभी सब्जी भुने हुए इसी में डालकर और मसाले के साथ दो मिनट भूनूँगी। इस तरीके से आप सब्जी बनाइएगा तो बहुत टेस्टी लगता है। देखने में ही नहीं, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। इसे भी मैं ढक कर दो मिनट भून लेती हूँ। देखिए आप सभी इस तरह से। दो मिनट बाद मैं सब्जी को आप सभी को दिखाती हूँ। देखिए सब्जी भुना गया है अच्छी तरह से। अब मैं इसमें डालूँगी पानी। पानी अपने हिसाब से डालिएगा, गाढ़ा या पतला जिस तरह आप ग्रेवी रखना चाहते हैं। चावल में खाना है तो ग्रेवी ज़्यादा पतला रखें और रोटी में खाना है तो गाढ़ा ही रखें। तो मैं इस तरह का ग्रेवी रखूँगी। अब मैं ढक कर इसे पाँच मिनट पकाऊंगी ताकि गोभी अच्छी तरह से पक जाए। पाँच मिनट हो गया है, देखिए मैं आप सभी को दिखाती हूँ। सब्जी पक गया है, देखिए आप सभी को दिखाती हूँ। अब मैं डालूँगी कटे हुए हरे धनिया का पत्ता और गैस को मैं बंद कर दे रही हूँ। देखिए मैं आप सभी को सब्जी नज़दीक से दिखाती हूँ। भाप से नहीं दिख रहा था, देखिए कितना टेस्टी सब्जी बना हुआ है। इस तरह से कम तेल में और कम मसाले में घर पर बनाए टेस्टी सब्जी देखने में भी अच्छा लगे और खाने में भी बहुत टेस्टी लगे। आप इस तरीके से सब्जी एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनता है। इस तरह से आप इसे रोटी या पराठे के साथ खा सकते हैं या चावल के साथ। देखिए थाली लगा दी हूँ, ये रोटी चावल और साथ में सब्जी, ये आप सभी के लिए हैं। ये मेरा recipe आप सभी को कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। इस तरह से मैं नए नए recipe आप सभी को बनाकर शेयर करती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।